बक्तों आपका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि कैसे आप एक पीपल के पत्ते से दो लौंग से और चार काली मिर्च के दानों से किसी भी महिला को या पुरुष को अपने वश्मे कर सकते हैं जी हाँ चाहे आप महिला हों या आप पुरुष हों किसी को भी आप अपने वश्मे कर सकते हैं अगर आप किसी से अपने मन की बात पूरी करवाना चाहते हैं तो आज ही इस वीडियो को पूरा देखें ये जानने के लिए आप देश में किसी भी कोने में बैठे हों विदेश में कहीं पर भी हों अगर आप चाहते हैं इस काम को करना जी हाँ इस उपाए को करना तो आप हमारे नमबर पे कॉल कर सकते हैं ? नमबर आपको वीडियो की स्क्रीन पर दिख जाएगा उस नमबर पर कॉल करके आप अपना कारे भी करवा सकते हैं लेकिन आज मैं आपको बता ले जा रही हूं एक ऐसा हुपाय जिससे आप घर बैठे ये कारे कर सकते हैं इस कारे को करने के लिए सिर्फ आपको चाहिए एक पीपल का पत्ता दो लॉंग और चार काले मिर्च और एक काले रंग का मारकर अब ये विधी शुरू करते हैं उससे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजे हमारे चैनल को और बैल आइकन को दबा दीजे क्योंकि हम अपने भक्तों के लिए बहुत सारे काम की वीडियो बनाते हैं जिसके द्वारा आप आपके जीवन में आँ रही समस्याओं को समाप्त कर सकते हैं क्या आपको करना क՞ा है पीपल का पत्ता लेना है और उसके बाद आपको उस पर नाम लिखना आजी हां दोस्तों आपकी प्रेमिका का नाम जो भी हो आप सबसे पहले यहाँ पे लिख दीजे मान लीजे कि आपकी प्रेमिका का नाम अगर जैसे मैंने कि यहाँ पर लिख दिया है एक लड़की का नाम असल में हमारे पास अभी call आया था जिसमें हमसे उन्होएं कहा था कि उनकी जो Premika है वो उनकी बात नहीं मान रही है तो उन्होंने अपनी Premika का नाम बताया था और उसी के जरिए हम आपको बताने जा रहे हैं उसी कारे को करने का तरीका क्या है तो उनकी प्रेमिका का नाम सरिता है और उनका नाम है रमेश तो रमेश ने हमें कॉल किया था सरिता को अपने वश में करने के लिए तो हमें इस तरह से लड़की का नाम लड़के का नाम लिखना है बीच में हमें बनाना है जमा का निशान और नीचे हमें बनाना है स्वास्त जी हाँ आप इसे अच्छे से देख लीजे एक ़र दोबारा मैं आपको दिखा दिती हूँ वीडियो में आपको सबसे ऊपर लिकना है अपना नाम पिर लिखना है चमा का नाम और अपना नाम यानी कि जिसको आप वश में करना चाहते एं उसका नाम महीला हो सकती है पुरिश क्या करना है मैं आपको बताती हूं यह आपको रखना है अपने सामने पूर्व दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाएए और सामने इस पत्पे को इस तरह से रख लीजे अब इसके उपर जहां पर आपने लड़की का नाम लिखा है वहाँ पर नीचे रख दीजे एक लॉंग जहां पर लड़के का नाम है वहाँ पर लिख दीजे दूसरी लॉंग ये दोनों लॉंग रखने के बाद दो लॉंग रखनी है आपको जमा के उपर और दो लॉंग रखनी है आपको स्वास्तिक के उपर ये आपने लॉंग रख दी है यहां पर और काली मिर्च जो है वो इस तरह से इसके उपर रख दीजे, इस पत्ते को इस तरह से मोड कर लॉंग और काली मिर्च इसके अंदर आ जानी चाहिए, अब आप इस तरह से इसे पूरी तरह से अपने हाथ में रखे, सीधे हाथ में इसे पकड़ कर आपको करना है एक मंत्रो चारण, जी हाँ ये मंत्र क सरिता कुरु कुरु स्वाहा, यानि की जिस भी विक्ती का नाम आप इसमें बोलेंगे, अमुकम की जगे पर, वहाँ पर आपको बोलना है अपने प्रिय व्यक्ती का नाम, जिसे आ वशमें करना चाहते हैं, इस तरह से इसे अपने ہाथ में रखें, और इसमें यहाँ पर प्ता का फूकना है हुआ से ये उनदर नाम लिखा हुआ है वह आपके मंत्रों के असर से पूरा बाद से प्ते को ले Stack आपको perform करना है इस जहां से आपने पेड़ लिया था वहींपर जोटा सायं गढ़ा को उद्धा कीषी हिर No और उसके बाद इस पत्ते को वहां पर दबा देना है, पीछे मुड़कर नहीं देखना है, सीधे अपने घर वापिस आ जाना है, और उसके बाद आपका कारे हो जाएगा, जी हाँ, 24 घंटे के अंदर अंदर आपका कारे हो जाएगा, आप हमें कॉल करके जरूर बताइए कि आपका कारे हुआ की नहीं, हमारा नंबर वीडियो की स्क्रीन पर दिख रहा है, उस नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं, तो इस तरह से आप ये कीजिए, ये आपको बता दें, ये बहुत सारे भक्तों ने इसे आजमाया है और उन्हें इसका फाइदा हुआ है, तो आपक पर कॉल लगा सकते हैं, हम आपका ये उपाए करके देंगे, आज के लिए बस इतना है भक्तों, धन्यवाद हमारा ये वीडियो देखने के लिए